नमस्कार, news4nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। एम एल सी चुनाव को लेकर राजद ने अपना फाइनल लिस्ट बना लिया है और सब कैंडिडेटों ने, जो भी तीन कैंडिडेट फाइनल लिस्ट में शामिल हुए हैं, उन्होंने नॉमिनेशन भी भर दिया है। लेकिन कई दिन पहले इस बात की भी चर्चा हो रही थी कि एक ऐसे भी शख्स हैं जो इस लिस्ट में शामिल हैं, वो नाम था Tej Pratap Yadav का। आखिर Tej Pratap Yadav इस लिस्ट से आउट क्यों हो गए? क्या वजह रही कि तेजस Tej Pratap Yadav एम एल सी नहीं बन पाए, इस लिस्ट में वो शामिल नहीं हो पाए? क्या इसकी वजह तेजस्वी यादव भी हैं? क्योंकि कई ऐसे कयास भी लगाए जा रहे हैं, राजनीतिकार भी ये कह रहे हैं कि तेजस्वी यादव इसके पीछे की एक मेन वजह है। आखिर इसके पीछे की वजह क्या है? तेजस्वी यादव कैसे Tej Pratap Yadav के खिलाफ रणनीति बना रहे थे, आपको बताते हैं। rjd ने जातिगत समीकरण के लिहाज से अपने उम्मीदवार तय किए हैं। इसी के तहत राजपूत समाज से प्रत्याशी बनाने की मांग हो रही थी। माना जा रहा है कि rjd ने भूमिहार समाज से rjd के एडी सिंह को राज्यसभा भेजा था, जिससे राजपूत समाज ने rjd पर दबाव भी बढ़ा दिया था। बिस्कोमान के अध्यक्ष सुनील सिंह का नाम इसी रणनीति के तहत सामने आया है। वहीं आगामी विधानसभा चुनाव के मद्देनजर मुस्लिम समुदाय का एक नाम जरूरी माना जा रहा था, जिसके तहत ही फारूक शेख के नाम पर सहमति बनी है। वहीं रामबली सिंह चंद्रवंशी पिछड़े समाज का प्रतिनिधित्व करेंगे, इसलिए उन्हें उम्मीदवार बनाया गया है। हालांकि Tej Pratap Yadav को विधान परिषद नहीं भेजे जाने के फैसले से सबको आश्चर्य जरूर हो रहा है। इसी बहाने Tej Pratap भी किनारे हो गए हैं। राजनीतिक जानकारों की माने तो ये Tej Pratap को सलटाने के गेम प्लान का हिस्सा भी हो सकता है। वरिष्ठ पत्रकार की अगर माने तो हाल ही में Tej Pratap ने खुद को विधान परिषद भेजे जाने के लिए दबाव भी बनाया था। उनके समर्थकों ने काफी हो हंगामा भी किया था। लेकिन तेजस्वी और जगदानंद सिंह की जोड़ी आगामी विधानसभा चुनाव को देखते हुए ही रणनीति बना रही है। ऐसे में Tej Pratap कहीं से भी फिट नहीं बैठ रहे थे। अगर Tej Pratap उम्मीदवार बनाए जाते हैं तो एक बार फिर rjd पर परिवारवाद से बाहर नहीं निकल पाने का आरोप भी लगेगा। दूसरा ये कि सवर्ण समुदाय को भी पार्टी जोड़ने की कवायद में लगी हुई है। इसी के तहत पहले ब्राह्मण समाज के मनोज झा, फिर भूमिहार जाति के एडी सिंह को राज्यसभा भेजा गया और अब राजपूत समाज के सुनील सिंह को एम एल सी बनाने जा रहे हैं। हालांकि राजनीतिक जानकारों की माने तो इसे तेजस्वी के rjd पर एकाधिकार से भी जोड़ रहे हैं। यही वजह है कि हाल ही के दिनों में Tej Pratap को अपने ही कुनबे में बहुत भाव नहीं मिल रहा है और वे धीरे धीरे ही सही rjd के राजनीतिक सीन से गायब होते नजर आ रहे हैं। अब इस पूरे सीन से आउट होने के बाद Tej Pratap की आगे की रणनीति क्या होती है ये देखना भी दिलचस्प होगा। लेकिन अगर पूरे सीन को देखा जाए तो एक बड़ा गेम प्लान नजर आता है। तेजस्वी यादव भी इस गेम प्लान के हिस्सा है। इसके साथ लालू प्रसाद यादव ने भी विधानसभा चुनाव को देखते हुए ये पूरा गेम प्लान बनाया है। तीनों जो उम्मीदवार बनाए गए हैं वो सभी जातियों को ध्यान में रखकर कि पूरे समाज को एकजुट किया जाए ताकि हर तबके में हर जाति के लोगों को खुश किया जाए, जिसका सीधा फायदा विधानसभा में भी होगा। देश और दुनिया की तमाम अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए news4nation. नमस्कार।